Sirimiri Bhakti में आप सबका स्वागत है दोस्तों। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हर नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में आषाढ़ी गुप्त नवरात्र के बारे में जानने वाले हैं। शास्त्रों के आधार पर चार नवरात्र बताए गए हैं। दो नवरात्र बड़े स्तर पर मनाए जाते हैं और दो गुप्त रूप से साधु संतों के लिए होते हैं। गुप्त नवरात्र में माँ दुर्गा की दस महाविद्याओं की साधना की जाती है। मान्यताओं के अनुसार गुप्त नवरात्र में की जाने वाली पूजा से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। प्रकट नवरात्रों में नौ देवियों का पूजन किया जाता है और गुप्त नवरात्रि में दस महाविद्याओं की साधना होती है। देवी भागवत पुराण के अनुसार वर्ष में चार बार नवरात्र आते हैं, जब माँ दुर्गा की पूजा अर्चना की जाती है। चैत्र और अश्विन माह के navratri के बारे में हर कोई जानता है और शक्ति की उपासना करता है, लेकिन माघ और आषाढ़ माह के नवरात्र को गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। मान्यता है कि इस navratri में जितना अपनी साधना को गुप्त रखा जाए उतना ही शुभ होता है। आइए सुनते हैं गुप्त नवरात्रि के व्रत की एक प्रचलित कथा। इस कथा के अनुसार एक समय ऋषि श्रृंगी भक्तजनों को दर्शन दे रहे थे। अचानक भीड़ से एक स्त्री निकलकर आई और करबद्ध होकर ऋषि श्रृंगी से बोली कि मेरे पति दुर्व्यसनों से सदा घिरे रहते हैं, जिस कारण मैं कोई भी पूजा पाठ नहीं कर पाती, धर्म और भक्ति से जुड़े पवित्र कार्यों का संपादन भी नहीं कर पाती, यहाँ तक कि ऋषियों को उनके हिस्से का अन्न भी समर्पित नहीं कर पाती। मेरा पति मांसाहारी है, जुआरी है, लेकिन मैं माँ दुर्गा की सेवा करना चाहती हूँ। उनकी भक्ति साधना से अपने और परिवार के जीवन को सफल बनाना चाहती हूँ। ऋषि श्रृंगी महिला के भक्तिभाव से बहुत प्रसन्न हुए। ऋषि ने उस स्त्री को आदरपूर्वक उपाय बताते हुए कहा कि वासंतिक और शारदीय नवरात्रों से तो आम जनमानस परिचित है, लेकिन इसके अतिरिक्त दो नवरात्र और भी होते हैं जिन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। उन्होंने कहा कि प्रकट नवरात्रों में नौ देवियों की उपासना होती है और गुप्त नवरात्रों में दस महाविद्याओं की साधना की जाती है। इन नवरात्रों की प्रमुख देवी स्वरूप का नाम सर्वैश्वर्य कारिणी देवी है। यदि इन गुप्त नवरात्रि में कोई भी भक्त माता दुर्गा की पूजा साधना करता है तो माँ उसके जीवन को सफल कर देती है। ऋषि श्रृंगी ने आगे कहा कि लोभी, कामी, व्यसनी, मांसाहारी अथवा पूजा पाठ न कर सकने वाला भी यदि गुप्त नवरात्रों में माता की पूजा करता है तो उसे जीवन में कुछ और करने की आवश्यकता ही नहीं रहती। श्रृंगी ऋषि के ऐसा कहने पर उस स्त्री ने पूछा, हे मुनिवर, कृपा करके मुझे बताएं कि ये दस महाविद्या क्या है।
इस पर श्रृंगी ऋषि ने कहा कि दस विद्याएं देवी सती के दस रूप है। पौराणिक कथा के अनुसार चीरकाल में प्रजापति दक्ष ने आदिशक्ति को प्रसन्न करने के लिए कठिन तपस्या की। प्रजापति दक्ष की तपस्या से प्रसन्न होकर आदिशक्ति ने उनके घर में पुत्री रूप में जन्म लेने का वरदान दिया। कालांतर में प्रजापति दक्ष के घर आदिशक्ति का जन्म सती रूप में हुआ। जैसे जैसे समय बीतते गया, मां सती भगवान शिव शंकर की पूजा अर्चना में लीन रहने लगी। इस दौरान उनके पिता प्रजापति दक्ष उनके विवाह हेतु वर ढूंढने लगे, लेकिन मां सती मन ही मन शिवजी को अपना पति मान चुकी थी। आखिरकार मां सती ने पिता प्रजापति दक्ष के प्रस्ताव को ठुकरा दिया, जिसके बाद मां सती का भगवान शिव से विवाह हो गया। मां सती और भगवान शिव के इस विवाह से प्रजापति दक्ष बिल्कुल खुश नहीं थे। एक बार प्रजापति दक्ष ने महायज्ञ का आयोजन किया था, जिसमें उन्होंने कई देवी देवताओं को आमंत्रित किया, लेकिन अपनी ही पुत्री मां सती और उनके पति भगवान शिव को आमंत्रित नहीं किया। जब मां सती को इस बात की जानकारी हुई तो वह शिवजी से यज्ञ में जाने की जिद करने लगी। जब भगवान शिव ने सती की इस जिद को पूरा करने से मना कर दिया तो सती ने अपने आप को एक भयानक रूप में परिवर्तित कर लिया। सती का ऐसा रूप देखकर भगवान शिव डर के मारे वहां से भागने लगे। जब सती ने देखा कि उनके पति भगवान शिव उनसे डर कर वहां से भाग रहे हैं, तो उन्होंने शिव को रोकने की कोशिश की। शिव भगवान जिस भी दिशा में जाते थे, माता सती को अपने सामने एक अलग रूप में पाते थे। हार कर भगवान शिव सती के सामने आकर खड़े हो गए। उन्होंने सती से पूछा, ये सब कौन है? तब सती ने कहा, ये सब मेरे ही दस रूप हैं। आपके सामने खड़ी यह विद्या कृष्ण रंग की महाकाली है। इनके ऊपर जो है वह नीले रंग की तारा है। पश्चिम में छिन्न मस्तिका है, बाईं ओर भुवनेश्वरी, पीठ के पीछे बगलामुखी, पूरब दक्षिण में धूमावती, दक्षिण पश्चिम में त्रिपुर सुंदरी, पश्चिम उत्तर में मातंगी तथा उत्तर पूर्व में षोडशी है। और मैं खुद भैरवी के रूप में आपके सामने अभयदान देने के लिए खड़ी हूँ। यही दस महाविद्याएं दस शक्ति स्वरूप है। बाद में माता ने अपनी इन्हीं दस शक्तियों का उपयोग दैत्यों का नाश करने के लिए किया। माता के इन्हीं गुप्त रूपों की पूजा के कारण इन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। उस स्त्री ने ऋषि श्रृंगी के वचनों पर पूर्ण श्रद्धा करते हुए गुप्त नवरात्रि की पूजा की। माँ उस पर प्रसन्न हुई और उस स्त्री के जीवन में परिवर्तन आने लगा। उसके घर में सुख शांति आ गई। पति जो गलत रास्ते पर था सही मार्ग पर आ गया।
gupt navratri की माता की आराधना करने से उनका जीवन पुनः खिल उठा।
इसी के साथ gupt navratri ki katha समाप्त हुई।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।